नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा।
और आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। दिल्ली में किसान आंदोलन लगातार बढ़ता जा रहा है और हर दिन ये नया मोड़ लेता जा रहा है। ऐसा मैंने इसलिए कहा क्योंकि हर दिन जिस तरह से देखा जाए ट्वीट्स पे ट्वीट हो रहे हैं और ऐसे में बॉलीवुड, बॉलीवुड और हॉलीवुड आमने सामने खड़े हुए नजर आ रहे हैं। कल पॉप सिंगर रिहाना ने ट्वीट किया था, जिसके बाद बॉलीवुड के कई सेलेब्स थे जिन्होंने रिहाना के अगेंस्ट जाकर ट्वीट किया। उसके बाद आज बॉलीवुड और बॉलीवुड भी आमने सामने नजर आए। दिलजीत दोसांझ ने ट्वीट किया, जिसके बाद कंगना ने भी उन्हें घेरते हुए उन पर हमला किया। उसके बाद कंगना के बहुत सारे ट्वीट्स Twitter ने हटा दिए। तो प्रद्युमन, आपकी क्या इस पर राय है?
बिल्कुल, जिस तरीके से किसान आंदोलन को करीब इकहत्तर दिन हो चुके हैं और ऐसे में सबसे बड़ी बात तो ये हो जाती है कि जो आरोप प्रत्यारोप राजनीति में देखने को मिलते थे, अब वही आरोप प्रत्यारोप Twitter पर देखने को मिलते हैं, चाहे बॉलीवुड की बात कर ली जाए, चाहे हॉलीवुड की, चाहे बॉलीवुड की। अगर बॉलीवुड सिंगर्स की हम लोग बात करते हैं, पंजाबी गायकों की बात करते हैं, तो वो 26 जनवरी की जो घटना हुई थी उस पर उन्होंने ज़्यादा प्रतिक्रिया नहीं दी। ऐसे में वो लगातार ट्रोल भी हो रहे थे कि क्योंकि पंजाबी गायक लगातार ये चीज़ कह रहे थे कि किसान आंदोलन को समर्थन देना चाहिए, वो खुद समर्थन दे रहे थे और कई ऐसे पंजाबी गायक हैं जो खुद दिल्ली पहुंचे थे और किसान आंदोलन में शामिल भी हुए थे। लेकिन जब 26 जनवरी की जो घटना होती है उसके बाद हिमांशी खुराना की हम बात करते हैं तो हिमांशी खुराना का फिर भी यही आ, उनका Instagram पे उनकी स्टोरी लगती है कि अभी भी किसानों को समर्थन देना चाहिए, उनका समर्थन करना चाहिए। तो अपने आप में ये चीज़ देखने वाली बहुत बड़ी बात हो जाती है कि इतनी बड़ी घटना 26 तारीख की होती है, उसके बाद भी किसान आंदोलन का इस तरीके से समर्थन करते हैं। आप आंदोलन का समर्थन कीजिए, लेकिन जो लोग उस दिन इस तरीके की घटना को अंजाम देकर वहां से फरार हुए थे, जो प्रदर्शनकारी थे, जो इतने उग्र हो गए थे और ऐसी हरकतों को अंजाम दिया था, तो उनका समर्थन कितनी हद तक ठीक है, ये जरूर देखने वाली बात होती है। लेकिन जिस तरीके की कि अभी जो ट्वीट्स किए जा रहे हैं, ऐसे में अमिताभ बच्चन से लेकर सुनील शेट्टी, अजय देवगन, अक्षय कुमार जैसे बड़े बड़े सेलिब्रिटीज हैं, वो खुद बात करें तो वो सरकार का सपोर्ट ले रहे हैं। सरकार की तरफ से वो लोग बोल रहे हैं कि सरकार ठीक कर रही है, किसान भी ठीक कर रहे हैं, बात से समझौता निकलना चाहिए। और लेकिन अगर हम बॉलीवुड की बात करते हैं, पंजाब इंडस्ट्री की बात करते हैं, तो पंजाब इंडस्ट्री सरकार को गलत बता रही है लेकिन किसानों का समर्थन कर रही है खुले रूप से, चाहे वो गलत हो चाहे वो सही स्थिति में हो, लेकिन समर्थन अपना दिया जा रहा है। तो अपने आप में ये चीज बड़ी सोचने वाली हो जाती है कि अब बॉलीवुड, हॉलीवुड और बॉलीवुड भी बिल्कुल बट गए हैं और ऐसे में आरोप प्रत्यारोप लगातार यहाँ पर किए जा रहे हैं। कंगना की अगर हम बात करते हैं तो कंगना बड़े ही बेबाकी से अपनी बात यहाँ पर रखती है और लगातार जब ये आंदोलन शुरू हुआ था तो ऐसे में कंगना और दलजीत के बीच में एक तीखी जंग देखने को मिली थी, जहां पर Twitter के जरिए, Instagram के जरिए, Facebook के जरिए एक दूसरे के ऊपर तंज कसे जा रहे थे, लगातार एक दूसरे के ऊपर ट्वीट्स किए जा रहे थे। लेकिन कंगना रनौत 26 तारीख के बाद से कुछ इस तरीके के ट्वीट्स कर रहे हैं क्योंकि दलजीत इस तरीके का जवाब जो है वो अभी उनको नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि अगर वो जवाब देने की कोशिश भी करते हैं तो जो ट्रोलर्स हैं, जो ट्रोल करते हैं इनको, वो लगातार इतनी जल्दी ट्रोल हो जाते हैं, क्योंकि जो जिस तरीके की 26 तारीख को घटना हुई है, ऐसे में मौजूदा स्थिति तो यही कहती है कि राजनीति अपनी जगह है, लेकिन बॉलीवुड, बॉलीवुड और हॉलीवुड को इस चीज में दखल नहीं देना चाहिए। कई ऐसे बॉलीवुड के ऐसे कई ऐसे बड़े सितारे हैं जो ये चीज़ बोल रहे हैं कि हमारे देश की बात है और हम अपने देश में इसको निपटा लेंगे, सुलटा लेंगे, बातचीत करने से बात ठीक हो जाएगी। लेकिन जब इसमें हॉलीवुड अपना दखल देता है और हॉलीवुड के लोग या बाहर के लोग इसमें अगर अपना समर्थन देते हैं तो वो इतना स्वीकार जो स्वीकार होता है वो नहीं है। लेकिन राकेश टिकैत की बात करते हैं तो राकेश टिकैत ये चीज़ साफ तौर पर बोल रहे हैं कि बाहर से जो समर्थन हमको मिल रहा है वो ठीक है, हमको स्वीकार है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें।
जी
लेकिन जो सेलिब्रिटीज़ हैं, बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ हैं, वो इस चीज़ को गलत बता रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि हमारे देश की बात है, हमारे देश के लोग इसको आराम से बैठ के बातचीत कर लेंगे, तो हॉलीवुड को इसमें दखल देने की जरूरत नहीं है।
जी प्रद्युमन, जिस तरह से आपने राकेश टिकैत की बात कही, राकेश टिकैत का आज एक बयान सामने आया जिस उन्होंने 6 February को chakka jam करने का पहले ऐलान किया था, उसके बाद कल उन्होंने कहा था कि वो chakka jam नहीं करेंगे, लेकिन आज फिर से उन्होंने अपना बयान बदल दिया और कहा है कि वो 6 February को 3 घंटे का chakka jam करेंगे। तो क्या इस तरह से हम जिस तरह से हम देख रहे हैं, तो क्या 26 जनवरी को भी उन्होंने कहा था कि हम ट्रैक्टर परेड निकालेंगे, उसे शांतिपूर्ण तरीके से निकालेंगे, लेकिन छब्बीस जनवरी को जो हुआ वो देश ने नहीं दुनिया ने देखा और उसकी हर कोई निंदा कर रहा है।
हम्म।
तो क्या एक बार 6 February को वही घटना दोहराई जाएगी?
6 February की अगर हम बात करते हैं तो राकेश टिकैत ने ये चीज़ साफ तौर पर बोल दी है कि तीन घंटे का chakka jam होगा, लेकिन दिल्ली के बाहर होगा, दिल्ली में नहीं किया जाएगा। अब उस बात पर भरोसा कितना किया जाना चाहिए ये वक्त बताएगा, क्योंकि ये भरोसा 26 जनवरी को भी दिया गया था, लेकिन वो भरोसा तोड़ दिया गया था। अब दिल्ली पुलिस उस बात पर भरोसा नहीं कर पा रही है। तीन घंटे का chakka jam कहीं भी होता है तो ऐसे में आम जन को बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि जब chakka jam होता है तो ट्रैफिक जाम हो जाता है, ट्रैफिक निकल नहीं निकल नहीं पाता है। ऐसे में बहुत सारे इमरजेंसी केस होते हैं, किसी को अस्पताल जाना होता है, तो उन लोगों के लिए क्या कुछ व्यवस्था वहां पर किसान की तरफ से की गई है कि एम्बुलेंस को कैसे रास्ता दिया जाएगा या फिर पुलिस प्रशासन किस तरीके से उस चीज़ों को हैंडल करेगा, ये देखने वाली बात है। लेकिन दिल्ली पुलिस ये चीज़ राकेश टिकैत की तरफ से बोल दी गई है कि दिल्ली में हम लोग ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे, लेकिन दिल्ली पुलिस इस बात को मान नहीं रही है कि कल को अगर ये लोग बात से पलटते हैं तो फिर दिल्ली की स्थिति 26 जनवरी जैसी एक बार फिर से ना हो जाए, वो तस्वीरें फिर से निकल के सामने ना आए, जिसके चलते ये सब चीज़ पहले से संभाली जा रही है। मीटिंग का जो दौर होता है, मीटिंग का दौर लगातार यहाँ पर दिल्ली पुलिस के जो बड़े-बड़े अधिकारी हैं वो यहाँ पर कर रहे हैं। पूरे रस्तों को ब्लॉक किया जा रहा है, बारह से पंद्रह लेयर की यहाँ पर बैरिकेडिंग कर दी गई है, पूरी सुरक्षा के इंतजाम है। बीते दिन की आपको बात बताऊं तो बीते दिन में जो कील लगाई गई थी रोड, रोड पे, उसको उखाड़ दिया गया, उसके बाद से उसको फिर से रीएडजस्ट किया जा रहा है, वो सड़क पर फिर से लगाई जा रही है, जिससे कि छह तारीख को जो बात कर दी गई है कूच करने की, ऐसे में मना तो किया गया है, लेकिन फिर भी एहतियात के तौर पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम यहाँ पर किए जा रहे हैं कि अगर किसान दिल्ली की तरफ कूच भी करते हैं तो किसी भी कीमत पर उनको वहां पर कूच नहीं करने दिया जाए। लेकिन अब छह तारीख को निकलकर क्या कुछ सामने आएगा ये आने वाले समय में पता पड़ जाएगा कि chakka jam होता है तो क्या होगा। लेकिन अगर इसकी बात की जाए किसान आंदोलन के भविष्य की, क्योंकि जो भी कुछ हो रहा है वो इस भविष्य के लिए हो रहा है, एमएसपी के लिए हो रहा है, तीन कृषि कानून को वापस कराने के लिए हो रहा है, तो इसका भविष्य क्या है, ये सबसे महत्वपूर्ण सवाल है। चाहे हॉलीवुड सपोर्ट करे, बॉलीवुड सपोर्ट करे, बॉलीवुड सपोर्ट करे, वो एक अलग चीज़ हो जाती है, वो अपना समर्थन दे रहे हैं। लेकिन भविष्य क्या है, आगे होना क्या है, दो महीने से ऊपर का समय बीत चुका है, आखिर कब तक, ये सबसे बड़ा सवाल निकल कर सामने आता है। लेकिन अगर ये सवाल लेकर News World India की जब टीम ग्राउंड जीरो पर जाती है, पूछती है किसान नेताओं से, तो वो ये हमेशा इस बात को बोलते हैं कि जब तक किसान बिल वापस नहीं होगा, जब तक हम घर वापस नहीं होंगे। तो ये जरूर देखने वाली बात है कि आखिरकार कब तक ये किसान का जो आंदोलन है वो चलेगा। लेकिन ऐसे में जहां जहां से किसानों को समर्थन मिल रहा है, चाहे वो विपक्षी दल की बात करते हैं, चाहे वो किसी की भी बात करें, एक विपक्षी दल का जनप्रतिनिधि मंडल भी बीते दिन वहां पर पहुंचा है, पुलिस ने उनको रोकने का प्रयास किया, उनको रोका भी गया, बातचीत नहीं करने दी, लेकिन वो लोग अड़े रहे। तो वहां पर भी अब ये चीज़ देखने को मिल रही है कि साफ तौर पर विपक्षी दल के कई बड़े नेता वहां पर पहुंच रहे हैं, उनका जमावड़ा वहां पर देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में विपक्ष जो है वो लगातार इस बात का समर्थन कर रहा है, लेकिन सरकार को जो सरकार का अड़ियल रवैया है उससे थोड़ा सा उसको नीचे आना चाहिए, कम करना चाहिए। किसानों को भी ये बात समझनी चाहिए कि सरकार जब एक कदम पीछे हट रही है तो किसान भी एक कदम पीछे हटे, जिससे इस बात का जो इतनी परेशानी वहां पर सभी लोग झेल रहे हैं, ये कहने वाली बात होती है कि चलिए ठीक है, हम आंदोलन में हैं, हम आंदोलन को सपोर्ट कर रहे हैं, खाने पीने की कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सड़क पर ट्रैक्टर ट्रॉली में सोना और इतनी भरी सर्दी में वहां पर आप सो रहे हैं, खाने पीने की आप घर जैसा आपको वो चीज़ नहीं मिल पा रही है, तो कहीं ना कहीं परेशानी तो होती है। लेकिन अपनी मांग है, अपना हक है, उसके लिए वहां पर लड़ाई की जा रही है। अब देखने वाली बात यह रहेगी कि इसका जो भविष्य है वो किस तरीके से निकल कर सामने आता है। आगे आने वाले समय में जो वार्ताओं का दौर एक बार को देखने को मिलेगा सरकार की तरफ से, उसमें क्या कुछ निकलता है, कोई समझौता होता है या नहीं होता, ये वक्त बताएगा।
जी बिल्कुल प्रद्युमन, जिस तरह से आपने अभी कहा कि 6 February के लिए जो दिल्ली पुलिस ने तैयारी कर ली है, कीले रोड रोड पे गाड़ दी गई हैं, उसके बाद आज फिर से उन कीलों को उखाड़ा गया।
हम्म। हम्म।
ये तस्वीर ऐसी सामने आई थी, कीले उखाड़ी जा रही हैं, लेकिन उसके बाद ही दिल्ली पुलिस ने ये बयान जारी किया था कि हम कीले हटा नहीं रहे हैं बल्कि उसे रीलोकेट करेंगे, ताकि जिस तरह से, क्योंकि देखा जाए छब्बीस जनवरी को भी पुलिस की पूरी तैयारी थी, दिल्ली सरकार की पूरी तैयारी थी, लेकिन उसके बाद भी जो तस्वीरें सामने आई वो सुरक्षा पर सवाल खड़े करती हैं दिल्ली पुलिस के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके बाद क्या अब दिल्ली पुलिस 6 February के लिए जो तैयारियां कर रही हैं वो इसीलिए हैं कि वो इस बार चूक ना जाएं?
हम्म। बिल्कुल, क्योंकि पिछली बार भी 26 जनवरी को भी ये सुरक्षा एजेंसी की तरफ से इनपुट मिला था और साफ तौर पर ये बात कह दी गई थी कि दिल्ली किसान जाएंगे और लाल किले की तरफ जाएंगे, झंडा फहराया जाएगा। लेकिन जब ये चीज़ पहले से ही पता थी तो इतने इंतजामात वहां पर क्यों नहीं किए गए थे, ये सवाल तो सबके जहन में उठता है, लेकिन इसका जवाब कोई नहीं दे पा रहा है। अगर अब बात करें प्रेजेंट की, अगर आप बात करते हैं फ्यूचर की, भविष्य की, क्योंकि अब भविष्य में छः February आने वाली है, कुछ ही दिन बचे हैं, तो ऐसे में सबसे बड़ी बात तो ये हो जाती है कि तैयारी क्या है। तैयारी तो पिछली बार भी पूरी थी, ये सब चीज़ कही गई थी, एक तय रूट दिया गया था, लेकिन वो तय रूट जो है वो तोड़ दिया गया। किसान इतने उग्र हो गए थे, जो प्रदर्शनकारी थे वो इतने उग्र हो गए थे कि पुलिस वालों के ऊपर तलवारें चला दी, लाठी डंडों से हमला किया गया, गैस के जो गोले होते हैं वो वहाँ पर छोड़े गए, आँसू गैस छोड़ी गई, लेकिन उसका इतना प्रभाव नहीं पड़ा, किसानों को तितर-बितर किया गया, लेकिन फिर भी 300 से 400 तो कम से कम पुलिस कर्मी इसमें गंभीर रूप से जख्मी हो गए थे। लेकिन अब 6 February की स्थिति कैसे नियंत्रण में की जाएगी अगर ऐसी कोई स्थिति खराब होती है तो? क्योंकि किसान नेता ये बात बोल रहे हैं कि दिल्ली की तरफ कूच नहीं किया जाएगा, 3 घंटे का जो chakka jam है वो दिल्ली से बाहर किया जाएगा, ये कहने की बात है। अगर दिल्ली की तरफ हो जाता है ऐसा, जैसे 26 जनवरी को भी ऐसा कुछ नहीं था लेकिन फिर भी हुआ, अगर हो जाता है तो दिल्ली पुलिस इसको कंट्रोल कैसे करेगी? इसके लिए दिल्ली पुलिस को बहुत सतर्क रहने की जरूरत है। बैरिकेडिंग कर दी गई है तो 15 लेयर की बैरिकेडिंग को तोड़ना और ट्रैक्टर वहां से आगे लेके जाना वो बहुत कठिन है। ट्रैक्टर उस एरिया से आगे नहीं जा सकते हैं। गाजीपुर बॉर्डर को पूरा सील कर दिया गया है। अब ये देखने वाली बात जरूर रहेगी कि आखिरकार होना कैसे है और स्थिति को नियंत्रण में कैसे किया जाएगा।
जी बिल्कुल प्रद्युमन, किसानों को देखा जाए जिस तरह से हर किसी का समर्थन मिल रहा है, वो चाहे बॉलीवुड हो, हॉलीवुड हो या फिर विपक्षी पार्टियां हो, बॉलीवुड हो, हर किसी का समर्थन मिल रहा है।
हम्म।
लेकिन ऐसे में अब अमेरिका ने मोदी सरकार का समर्थन किया है, उन्होंने कहा है कि ये तीनों बिल एकदम सही है।
हम्म। हम्म।
तो क्या ऐसे में अब मोदी सरकार इस बिल को वापस बिल्कुल नहीं लेगी? क्या वो ऐसा है कि अगर वो इतने टाइम से सोच रही हो कि शायद वो अपना कदम पीछे रख ले, लेकिन ऐसे में अमेरिका का समर्थन मिलने के बाद क्या हो सकता है मोदी सरकार इस पर विचार ही ना करे?
देखिए, ऐसा होता है कि जब किसी का समर्थन मिलता है तो वो एक अलग बात होती है। समर्थन मिलना ठीक है, लेकिन ये हिंदुस्तान है, फैसले अपने बलबूते पे लिए, लिए जाते हैं, बाहर के समर्थन से कुछ नहीं होता है। और ख़ास तौर पर आप किसी को सपोर्ट कर सकते हैं किसी बात को लेकर। अगर अमेरिका में ऐसा कुछ होता है तो भारत भी अपनी राय रख सकता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि भारत की राय अमेरिका माने, तो ये भी ज़रूरी नहीं है कि अमेरिका की राय भारत माने। तो ये एक समर्थन देने की बात है, लेकिन अब सरकार इस पर किस तरीके के फैसले लेती है, क्या आगे की सोच है, क्या आगे की रणनीति है, ये समय बताएगा। लेकिन समर्थन सबकी तरफ से दिया जा रहा है, कोई किसान को समर्थन दे रहा है तो कोई मोदी सरकार को समर्थन दे रहा है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ये बात कह दी थी कि फ़ोन कॉल की दूरी से हूँ, मतलब एक फ़ोन कॉल की दूरी है किसानों और मेरे बीच में, तो वो फ़ोन कॉल का इंतजार किया जा रहा है कि किसान से वो उनकी बातचीत हो जाए। और ऐसा हो ही नहीं सकता कि अगर प्रधानमंत्री मोदी खुद बात करते हैं किसान नेताओं से तो किसान नेता उस बात को ना समझे, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी अगर समझाते हैं तो बड़े ही अच्छी तरीके से समझाते हैं किसी भी बात को। तो अगर वो किसान नेताओं को सब समझाएंगे तो किसान नेता भी समझेंगे। लेकिन अब किसान नेता भी ये चीज़ बोलते हैं कि प्रधानमंत्री हमारे भी है, उनका सिर नहीं झुकने दिया जाएगा। लेकिन अगर आपने जैसे बात की अमेरिका की, अमेरिका ने साफ तौर पर ये चीज़ बोल दी है कि जो कृषि कानून है वो बिल्कुल सही है और जो सरकार है भारत में वो सही काम कर रही है। लेकिन ऐसे में अब किसानों की अगर हम बात करते हैं तो किसान ये चीज़ बोलते हैं कि ऐसे लोगों का हमें समर्थन नहीं चाहिए। तो बात सिंपल सी ये है कि किसानों को जो समर्थन दे रहा है, जो किसान है वो उसका खुले तौर पर स्वीकार, उसका समर्थन कर रहे हैं। लेकिन जो बाहर से समर्थन आ रहा है वो कहीं ना कहीं स्थिति को डामाडोल कर देता है, क्योंकि कई समर्थन सरकार की तरफ रहेंगे, कई समर्थन किसानों की तरफ रहेंगे। तो ऐसे में भारत को ये चीज़ करनी चाहिए कि आखिरकार स्थिति ऐसी नियंत्रण में की जा सके जिससे बाहर के लोग, क्योंकि अमिताभ बच्चन ने भी ये चीज़ इशारों इशारों में बोली कि आपस के लोग अगर बात करें, आपसदारी में बात हो तो ज़्यादा बेहतर है, बाहर के लोग ना बात करें।
जी।
लेकिन 6 February कुछ ही दिन दूर, ऐसे में अब तैयारी क्या दिल्ली पुलिस की, ये बड़ा सवाल रहने वाला है। आखिरकार दिल्ली कूच करने की बात नहीं कह दी गई है, लेकिन अगर होता है तो दिल्ली पुलिस संभाल पाएगी या नहीं, ये सबसे बड़ा सवाल है और इसका सवाल का जवाब 6 February को मिल जाएगा। फिलहाल इस खास पेशकश में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।